2nd part में equation given है 3x square minus 4 under root 3x plus 4 equal to 0 तो nature find करने है इस roots के तो पहले इसकी compare करने है standard equation से लिखेंगे compare with ax square plus bx plus c equal to 0 तो देखे a की value कितनी हो जाएगे 3 b की value कितनी हो जाएगे minus का 4 under root 3 और c की value हो जाएगे यहां 4 ठीक a b c की value find करने के बाद तुरंत discriminant find करते हैं तो लिखेंगे d equal to b square minus 4ac b कितना हो जाएगा minus का 4 under root 3 उसका square minus 4ac तो a की जाएगे कितना जाएगा 3 c की जाएगा 4 तो minus का square plus आएगा 4 under root 3 का square कर रहे है तो 4 under root 3 multiply 4 under root 3 4 4 जा 16 under root 3 की multiple under root 3 से करेंगे कितना हो जा 3 16 3 जा 48 तो इसका square जाएगा 48 minus 4 3 जा 12 12 4 जा 48 तो d की value हो जाएगी 0 ठीक तो हमने d के 3 cases बतायते है या तो d बड़ा होगा 0 से या equal होगा 0 से या less than होगा 0 से इक्वल रियल रूट्स एग्जिक्स्ट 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 ठीक हमें नेचर बताना था रूट का तो यह नेचर होगा रूट का कि वह दो रूट जो होगे इक्वल होंगे और दोनों रियल होंगे ठीक इसके बाद हमें उन्हें फाइंड करना अगर रियल है तो वाद्रेटिक फॉर्मुले साम इसे फाइंड कर रहे हैं लिख रहे है बाई क्वाद्रेटिक फॉर्मुला एक्स इक्वल टू मैमाईनस बी प्लस लाइनस अंडर रूट d और अप्पॉन में क्या जाएगा टु ए तो एक्स इक्वल टू कितना हो जागा जाएगा माईनस बी की जगे कितना पूट कर दे Hangए मैउस का 4 अंड रूट 3 प्लस माईनस अंडर रूट d बीकी जगे कितना पुट करेंगे हम जीरो अर अपन मा जाएगा 2A, A की जगे हम कितना पुट करेंगे 3 तो यह हो जाएगा X equal to minus minus plus 4 under root 3, 2, 3, 6 यह जोना 0 हो जाएगा, 2, 2, 4, 2, 3, 6 ठीक ना, तो परीसे इतना ही रखते हैं तो यह हो जाएगा X equal to 2 under root 3 upon में 3, देखिए पहला roots भी हमारा यही आएगा और दूसरा root भी यही आएगा क्योंकि दोनों जोना 2 root आएगे सबसे बड़ी power कितनी है दो, तो दो root आएगे और दोनों कहेंगे equal आएगे, ठीक है ना, तो equal पहला root यह हो गया और दूसरा root भी same यही हो गया